Hello everyone, welcome to career club. तो अगर आपने भी एनएमडीसी लिमिटेड में जूनियर ऑफिसर ट्रेनी के लिए अप्लाई किया था जिसमें कि वैकेंसी आई हुई थी, तो उसका अभी यहाँ पे रिटन टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी किया जा चुका है, हॉल टिकट जारी किया जा चुका है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या इस वीडियो के लिंक में हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। एनएमडीसी लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट पे हम यहाँ से हम चलेंगे कैरियर सेक्शन में और वहाँ पे चेकआउट करेंगे क्या क्या नोटिस आया हुआ है। उसी में आप अगर देखेंगे, नीचे चलते हैं, आप ये चार अप्रैल की डेट में आप देखेंगे एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन नंबर एक बटे दो हज़ार बाईस, written test for the post of junior officer trainee in various discipline is scheduled on चौबीस चार दो हज़ार बाईस। चौबीस चार दो हज़ार बाईस यानी चौबीस अप्रैल को आपके रिटन टेस्ट शेड्यूल्ड हुए हैं। कॉल लेटर्स या admit card are being issued by registered post to all eligible shortlisted candidate. Candidate may visit the following link. तो जो कॉल लेटर एडमिट कार्ड है आपको रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से भी भेजे जा चुके हैं। आप अपना यहाँ पे स्टेटस भी चेक कर सकते हैं एप्लीकेशन का। शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट जो है अपना डाउनलोड कर सकते हैं, एडमिट कार्ड भी ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके घर तक नहीं पहुँचता तो। साथ ही साथ यहाँ पे S C S T and P W D and ex serviceman candidate का एक टी ए का फॉर्म है जिसमें आपका जो ट्रैवल में खर्च आएगा उसको आप अपना रिम्बर्स करवा सकते हैं। और एक मॉडल क्वेश्चन भी रिटन टेस्ट का यहाँ पे दिया जा चुका है। तो स्टेटस अगर आपको चेक करना है तो इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना अपना registration number, date of birth, ये सिक्योरिटी कोड डाल के अपना आप यहाँ पे लॉगिन करके स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो यहाँ पे आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन नंबर को भी अपना पा सकते हैं। सेकंड लिंक की बात करें तो यहाँ पे है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का सेम प्रोसेस यहाँ होगा। Registration number, date of birth और सिक्योरिटी कोड से आप लॉगिन करके एडमिट कार्ड भी अपना डाउनलोड कर सकते हैं। मॉडल क्वेश्चन पेपर्स पे क्लिक करके आप यहाँ पे मॉडल क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाएगा, उसको चेकआउट कर सकते हैं। ये है सैम्पल एमसीक्यू पैटर्न जो कि 60 क्वेश्चन अगर आप देखेंगे यहाँ पे किसके हैं, डिसिप्लिन नॉलेज के होंगे 60 क्वेश्चन। देन पेपर टू होगा जिसमें जनरल एप्टीट्यूड होगा, वर्बल रीजनिंग होगा, जीके होगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी होगा, डेटा इंटरप्रिटेशन होगा, 40 क्वेश्चन उसके हैं। इंस्ट्रक्शंस देखिए दिए हैं। इसके बाद आप नीचे देखेंगे कुछ मॉडल क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। जैसे जनरल एप्टीट्यूड की अगर बात करें यहाँ पे तो आपको देखने को मिलेगा, in a bag there are coins of twenty five paisa, fifty paisa, one rupee in the ratio of three four five. If there are all rupees thirty one then how many one rupee coins are there in bag. तो ये सब आप सॉल्व करेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस वहाँ पे आएंगे। देखेंगे आप पाँच सात, ठीक है, आठ नौ, इस तरह से दस बारह क्वेश्चन तक का आपको एक मॉडल पेपर दिया गया है। सब्जेक्ट नॉलेज में अगर आप देखेंगे देखेंगे आपका जो ट्रेड होगा उसके अकॉर्डिंग रहेगा। जैसे यहाँ पे machine will be said to have C N C control if machine को एक कंप्यूटराइज न्यूमेरिकल कंट्रोल कब कहा जाएगा, ऐसा क्वेश्चन है। इस तरह का मॉडल क्वेश्चन भी आपको मिलने वाला है। इलेक्ट्रिकल में है तो इस तरह के डायग्राम्स वाले क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ आप जिस भी ट्रेड से हैं, इलेक्ट्रि इलेक्ट्रीशियन से हैं या सिविल, सिविल का देखिए यहाँ पे है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, सिविल है, साथ में आप माइनिंग इंजीनियरिंग का भी देख सकते हैं। ये सारी वैकेंसी भी थी इसमें, तो वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं आपको।
इसके नीचे टीए क्लेम फॉर्म दिया है। अगर आप S C, S T, P W B D या एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से आते हैं तो आप ये फॉर्म आपको डाउनलोड करके इसको फिलअप करके ले जाना होगा, जिससे कि आपका जो ट्रैवल में खर्च हुआ हो उसको रिम्बर्स किया जा सके। ये है यहाँ पे फॉर्म, ये भी आप ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इससे आपको registration number, name, postal mailing address सब कुछ इसमें फिल करके कितना आपने अमाउंट, कितना आपने क्लेम किया, वो सब कुछ टू एंड फ्रो जर्नी, जाने का और आने का दोनों जर्नी का, जो जाने का रहेगा उसी का आप डबल करके आने का देख सकते हैं अपना मिला के सब टिकट्स की डिटेल देके सिग्नेचर करना यहाँ पे आपको। देन एक और आपको यहाँ पे प्रोफार्मा है जो कि एस टी कैटेगरी के लिए है, ये भी आपको फिल करके देना होगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ आप नीचे देखेंगे तो एक प्रोफार्मा है जो कि ओबीसी कैटेगरी के लिए है। ये फॉर्मेट हैं ये सारे जो आपको बनवा के देने होते हैं कैटेगरी सर्टिफिकेट टाइप का, वो फॉर्मेट से भी आप देख सकते हैं। ईडब्ल्यूएस जिनका इनकम कम होता है, जनरल कैटेगरी में है, उनके लिए भी यहाँ पे ये दिया हुआ है प्रोफार्मा। तो ये प्रोफार्मा भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही ये टीए का फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि भर के आप अपना जो ट्रैवल में आपका एक्सपेंस हुआ होगा उसको रिम्बर्स करवा सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी जो आपको आज इस वीडियो में हमने दी। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। बाकी इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस पे आपको रेगुलर बेसिस पर जितनी भी जॉब्स की वैकेंसी है उनसे रिलेटेड अपडेट सब कुछ आपको मिलता रहेगा। Thank you very much.